Hello friends, मैं Doctor Divya अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के is vedio में हम बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम anxiety के बारे में बात करेंगे। anxiety या stress या डर लगना बहुत ही स्वाभाविक है, या ये बोले कि ये ह्यूमन का बेसिक नेचर है, क्योंकि हर किसी पर्सन को कभी ना कभी किसी चीज़ को लेकर डर लगता है या उसे किसी चीज़ को लेकर stress होता है या घबराहट बनी रहती है। मगर ये घबराहट जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, डर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए हर एक छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर कि मैं ये कैसे कर पाऊँगा, ये तो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, मैं इसको कर नहीं सकता और अगर मैं इसको करूँगा तो ये काम बिगड़ ही जाएगा, यानी उसका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल भी ज़ीरो हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा वो डरने लग जाता है, तो ये anxiety है। अ, उसे मतलब घबराहट की वजह से बहुत ज़्यादा बेचैनी होने लगेगी, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आ जाएगा, पूरे सर में उसके भारीपन सा रहेगा, सर दर्द होने लगेगा, उसको हाथ पैरों में दर्द होगा और anxiety के कारण उसको नींद नहीं आएगी, भूख नहीं लगेगा और कई कई बार तो ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा घबराहट की वजह से उसको अटैक आने लगेगा, जिसमें उसको सांस लेने में भी परेशानी होने लगेगी। तो ये सारे हमको anxiety में लक्षण देखने को मिलेंगे। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी homeopathy medicine बताऊंगी जो anxiety में कॉमनली हम यूज़ करते हैं। वैसे तो homeopathy में बहुत सी ऐसी मेडिसिन है जो anxiety की problem में यूज़ करते हैं पेशेंट के अलग-अलग symptoms के बेस पर, बट कुछ ऐसी कॉमन मेडिसिन है जो, अ, पर्सन में anxiety में यूज़ करते हैं और जिससे उसको रिलीफ मिलता है। तो फर्स्ट मेडिसिन है aconite. Aconite जो है वो anxiety की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। Tension is the keynote of aconite. अगर, अगर पर्सन बहुत ज़्यादा टेंशन लेता है, छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर टेंशन ले रहा है, छोटी-छोटी बातों में घबरा जा रहा है और सडनली, यानी इसके जो सारे प्रॉब्लम्स है वो सडनली आएंगे, सडनली कोई प्रॉब्लम आई और उसको लेकर वो बहुत ही ज़्यादा घबरा गया, तो aconite इसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। Aconite is best medicine for fear. Fear की बहुत अच्छी रेमेडी है, खासकर फियर ऑफ डेथ की। अगर पेशेंट को कोई डिसीज़ को लेकर फियर ऑफ डेथ है, जैसे कोई भी उसको डिसीज़ हो रही है और उसको ऐसा लग रहा है कि नहीं अब मेरी ये डिसीज़ क्योर नहीं हो सकती, इस डिसीज़ से मेरी डेथ हो जाएगी, अगर उसको ऐसा लग रहा है तो aconite उसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। aconite 30 पोटेंसी में प्रिस्क्राइब करेंगे, 30 पोटेंसी में two two drops two times, morning में after breakfast half an hours बाद एंड नाइट में after dinner half an hours बाद। देन सेकेंड मेडिसिन आती है argentum nitricum. Argentum nitricum is also excellent remedy for anxiety. Argentum nitricum हम ऐसे पर्सन में यूज़ करेंगे जिनको छोटी-छोटी बातों को लेकर बहुत ही ज़्यादा घबराहट हो, जैसे उसको सडनली किसी से मिलना है, उसके घर पर कोई आए नए लोग, या वो किसी नए पर्सन से मिल रहा है, या कुछ नया काम स्टार्ट कर रहा है, या एग्ज़ाम देने जा रहा है, या कोई जॉ-, जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहा है, यानी कुछ भी नया कर रहा है, तो उसे बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही है और उस घबराहट की वजह से उसे पसीने आ रहे हैं और कई बार तो घबराहट के कारण उसे डायरिया भी हो जाता है, ये मतलब लूज़ मोशन की टेंडेंसी भी हो जाती है तो तो ये बहुत ही अच्छा वर्क करती है उसमें। argentum nitricum30 पोटेंसी में टू टाइम्स यूज़ करेंगे, टू टू ड्रॉप्स मॉर्निंग में और नाइट में, morning after breakfast and night में after dinner. Then third medicine आती है arsenic album. Arsenic album ऐसे पेशेंट को यूज़ करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा सैड हैं, इतने ज़्यादा सैड हैं कि उनको मतलब ऐसा लग रहा है कि हम अब अकेले हो गए हैं, हमारे साथ कोई नहीं है, कोई हमारा फ्रेंड नहीं है, कोई अपना बोलने वाला नहीं है, यानी अब मेरी प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन मिल ही नहीं सकता है। इतना ज़्यादा वो सैड हो जाएगा कि वो धीरे धीरे डिप्रेशन में चला जाएगा और उसे सुसाइडल थॉट्स भी आने लगेंगे। तो उसमें arsenic album बहुत ही अच्छा वर्क करेगी। arsenic album 30 पोटेंसी में two two drops morning and night में यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये तो थी homeopathy medicine जो हम anxiety में यूज़ करेंगे, बट आपको homeopathy medicine लेने के साथ साथ भी अपनी डेली लाइफ स्टाइल में भी कुछ चेंजेस करने होंगे anxiety की प्रॉब्लम से रिलीफ पाने के लिए। जैसे फर्स्ट है इसमें फूड हैबिट। आपको फूड हैबिट अपनी चेंज करनी पड़ेगी, टाइम टाइम पे आपको खाना खाना है, प्रॉपर बैलेंस डाइट लेना है जिसमें सब हो, प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट, यानी पूरे प्रॉपर बैलेंस डाइट लेना है, ग्रीन वेजिटेबल्स लेने हैं, फ्रूट्स लेने हैं, प्रॉपर वाटर इंटेक होना चाहिए आपको, जैसे per day eight to ten glass water पीना ही है। प्रॉपर आपको एक्सरसाइज करना है, जैसे डेली आप अपने रूटीन में ले लीजिए कि ट्वेंटी मिनट्स आपको एक्सरसाइज करना है। अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट मतलब ट्वेंटी मिनट आप वॉक करें या मेडिटेशन करें। और जितनी भी ये हैबिट है, जैसे टी हैबिट है, तो उसको आप पूरा अवॉइड करें। और फिर कोई भी एडिक्शन है, जैसे टोबैको एडिक्शन हो गया, स्मोकिंग हो गया या ड्रिंक करते हैं, तो इसको टोटली अवॉइड करना है आपको। जितना हो सके अपने आप को खुश रखने की कोशिश करना है, अपने आप को बिज़ी रखें किसी काम में जिससे stress आपके पास भी ना आ पाए। आपको पॉजिटिव सोचना है, कोई भी चीज़ निगेटिव नहीं सोचना है, अपने अपने माइंड में कुछ भी निगेटिविटी आने आपको नहीं देना है, ओनली आपको पॉजिटिव ही सोचना है। तो ये सब आप करें तो आपको anxiety की प्रॉब्लम से ज़रूर रिलीफ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का मेरा यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।